साथ जीव माया और जगत उससे पैदा हुए है उससे रख्षित है उसमें लाए होंगे ऐसा जानकर उपास ना करो जीवो यह देखो बेद एक ही छांदो गोपनिशा तीन चौदा एक आप देखो ब्रहदारण कोपनिशा अहम ब्रह्मा अस्मी एक चारदस मैं ब्रह्म हूँ एक यथागने चुद्रा विश्पुलूंगा व्युच्यरंति येव मेव अस्मादात्मना सरवान भूतान व्युच्यरंति और आपको हमने एक ही मंत्र में भी बताया था दोनों चीद चांदो ग्योपनिशत आठ एक पांच आठ साथ एक एश्पुलूंगा अपहत पाप मां तो ये तमाम भेदा भेद संबंद के प्रमाण बरे पड़े हैं मनिष्ट की थोड़ी सी आयू है विचारा कितना पढ़े कितना समझें शंक्राचार जाए नगाज ये तमाम सारी बात आप जो लोगों को बर्गना रहे हैं हम नहीं मानते हम तो कहते हैं बस एक ब्रह्म है और बाकी ये सब ब्रह्म है ब्रह्म है ब्रह्म इसको कहते हैं बिबर्थ बाद माया बाद केवला द्वईत बाद अर्थात हम भी ब्रह्म है ये संसार भी ब्रह्म है बाया बाया कुछ नहीं ये संसार भी ब्रह्म है हमको तो दिखाई पड़ता है सब कुछ आप कहते हैं ब्रह्म है तुमको अज्ञान है अज्ञान ब्रह्म हो गया है तुमको कैसा जैसे रस्षी में साप का भ्रह्म हो जाएं एक एक शब्ध पर ध्यां देना थोडा बुद्धी का विषय आ रहा है जैसे रसी में साप का भ्रम हो जाए अंधेरे में हम लोगों को हो जाता है तेड़ी मेड़ी रसी पड़ी हो पकड़ंडी में और हम जा रहे हो अंधेरे में ए ये तेड़ी मेड़ी रसी नहीं साप हो सकता है नहीं रसी होगी नहीं साप हो सकता लेकिन अपन को रसाप ही मानना चाहिए क्योंकि अगर हमने रसी मान के पैर रख दिया और वो साप हुआ कोबरा तो फिर दस सेकंड में हम जीरोबटे सव हो जाएंगे तो हम भूम के चले जाते हैं